प्यारे बच्चों, आज अकबर और बीरबल के किस्से और उसी क्रम में एक कहानी, मोम का शेर। पुराने समय में बादशाह लोग एक दूसरे की बुद्धि की परीक्षा लिया करते थे। तो एक बार फारस के बादशाह ने अकबर को नीचा दिखाने के लिए एक शेर बनवाया और उसे एक पिंजड़े में बंद करवा दिया। हम्म। इस पिंजड़े को उसने दूत के हाथों बादशाह अकबर के पास भेजा और कहलवा दिया कि यदि उनके दरबार में कोई बुद्धिमान पुरुष हो तो इस शेर को बिना पिंजड़ा खोले ही निकाल दे। साथ ही ये शर्त भी थी कि अगर इस प्रश्न का हल ना हुआ तो फारस के बादशाह का सारे राज्य पर अधिकार हो जाएगा। अब तो बादशाह बड़े चिंतित हुए। सारे दरबार में उन्होंने वह प्रश्न रखा। इस समय बीरबल वहां ना थे। कोई भी दरबारी इस प्रश्न को हल नहीं कर सका। बादशाह को बड़ी चिंता हुई कि शान भी मिट्टी में मिल जाएगी और राज्य भी हाथ से चला जाएगा। उसी समय बीरबल आ पहुंचे। बादशाह ने उनके सामने भी ये प्रश्न रखा। पहले तो बीरबल ने अच्छी तरह से शेर को देखा, फिर एक गर्म लोहे की छड़ से उन्होंने थोड़ी देर में सारे शेर को पिंजड़े से गायब कर दिया। कारण ये था कि शेर मोम का था, जो धातु का मालूम होता था। इस बात को बीरबल ने पहचान लिया था। फारस का राजदूत बीरबल की बुद्धिमत्ता को देखकर दंग रह गया और बादशाह भी बड़े प्रसन्न हुए। <laughs> तो कहानी तो अच्छी थी। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें, घंटी का बटन दबा दें, क्योंकि इस चैनल पर आप ऐसी मोटिवेशनल प्रेरक शिक्षा कहानियाँ सुनते रहेंगे। इसके बाद हम लोग पंचतंत्र की कहानियाँ, तेनाली रामा की कहानियाँ, ये सभी कहानियाँ सुनेंगे। तो चलिए मिलते हैं फिर किसी नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।